आगे देखते हैं तो एक रेगिस्तान में Simba बेहोश था। तभी Simba को दो अनजान लोगों द्वारा बचाया जाता है। इन लोगों को राज्य से बाहर निकाला गया था, जिसका नाम टिमोन और पुम्बा है। Simba अपने दो नए दोस्तों के साथ रहने लगता है। उसके नए दोस्त एक ही वाक्य को हमेशा बोलते थे, हकुना मटाटा। इसका मतलब था कोई चिंता नहीं। वह उनके साथ कीड़े मकोड़ों को खाना सीख गया था। अब वह बड़ा हो गया था और एक लापरवाह जीवन जी रहा था। वर्षों बाद एक दिन पुम्बा के पीछे एक शेरनी पड़ जाती है। फिर Simba टिमोन और पुम्बा को एक भूखी शेरनी से बचाता है, जो उसकी बचपन की दोस्त नाला होती है। Simba और नाला को प्यार हो जाता है और वह उससे घर लौटने का आग्रह करती है। उसे बताती है कि स्कार के शासन में प्राइड लैंड सूखाग्रस्त हो गया है। मुफासा की मौत पर अभी भी खुद को दोषी महसूस करते हुए Simba मना कर देता है वापस लौटने के लिए, और वह दुखी होकर आसमान की तरफ देखता है।
दोस्तों आगे देखना चाहते हैं तो कमेंट करें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।